दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन पा सकें नालंडा यूनिवर्सिटी वो जगह है जो छटी शेताबदी में पूरी दुनिया में ग्यान का केंदर था कुरिया, जापान, चाइना, तिबत, तुर्की और कई देशों से यहां स्टूडेंट्स और टीचर्स पढ़ने पढ़ाने आते थे लेकिन दिल्ली के सुल्तान अलाउदीन खिलजी के हमले ने इसको तहस नहस कर दिया उसने नालंडा यूनिवर्सिटी में आग लगवा दी जिससे उसकी लाइबरिरी में रखी बेश कीमती किताबें जलकर राक हो गई खिलजी ने नालंडा के कई धार्मिक लीडर्स की भी हत्या करवा दी छटी शताब्दी में हमारा देश भारत सोने की चिडिया कहलाता था उस समय नालंडा यूनिवर्सिटी राजगीर का एक उपनगर हुआ करती थी यह राजगीर से पटना को जोडने वाली सड़क पर स्थित है यहां पढ़ने वाले ज़्यादा तर स्टूडन्स विदेशी थे उस समय यहां दस हजार स्टूडन्स पढ़ते थे जिने दो हजार टीचर्स काइट करते थे महायान बौद धरम के इस विश्वविद्याले में हीन यान बौद धरम के साथ दूसरे धर्मों की भी शिक्षा दी जाती थी मशूर चीनी यातरी हुएन संग ने भी यहां साल भर शिक्षा ली थी यह दुनिया की ऐसी पहली युनिवरसिटी थी जहां रहने के लिए होस्टल भी उपलब थे कहा जाता है के एक बार अलावतीन खिल जी बुरी तरह बेमार पड़ गया था उसने अपने हकीमों से काफी इलाज करवाया लेकिन कोई असर नहीं हुआ तब किसी ने उसे नालंदा युनिवरसिटी की आयूर विदिक शाखा के प्रमुक राहुल श्रीभद्र जी से इलाज करवाने की सला दी लेकिन खिल जी किसी भारती वैद से इलाज के लिए तयार नहीं था उसे अपने हकीमों पर ज्यादा भरोसा था उसका मन ये मानने को तयार ही नहीं था कि कोई भारती ये डॉक्टर उसके हकीमों से भी ज्यादा काबिल हो सकता है कई हकीमों से सला करने के बाद आखिरकार खिल जी ने इलाज के लिए राहुल श्रीभद्र को बुलाया खिल जी ने उनके सामने शर्ट रगी कि वे किसी भारती ये दवा का इस्तिमाल नहीं करेंगे और अगर वो ठीक नहीं हुए तो वे उन्हें मौत की नीन सुला देगा ये सुनकर राहुल श्रीभद्र सोच में पढ़ गए फिर कुछ सोच कर उन्होंने खिल जी की शर्टे माली कुछ दिनों बाद वे खिल जी के पास एक कुरान लेकर पहुँचे और उससे कहा कि इसके इतने पन्ने रोस बढ़िये आप बिलकुल ठीक हो जाएंगे दरसल राहुल श्रीभद्र ने कुरान के कुछ पन्नों पर इंग्दवा का लेप लगा दिया था खिल जी उन पन्नों को पढ़ता गया और इस तरह धीरे धीरे ठीक होता गया लेकिन पूरी तरह ठीक होने के बाद उसने भारती वेद के एहसानों को भुला दिया उसे इस पास से जलन होने लगी कि उसके हकीम फेल हो गए जबकि एक भारती वैद उसका इलाज करने में सफल हो गया तब खिलजी ने सोचा कि क्यों न ग्यान की इस पूरी जड़ याने नालंदा यूनिवरसिटी को ही खतम कर दिया जाए इसके बाद उसने जो किया उसके लिए इतहास ने उसे कभी माफ नहीं किया जलन के मारे खिलजी ने नालंदा यूनिवरसिटी में आग लगाने का आदेश दे दिया कहा जाता है कि यूनिवरसिटी की लाइबडरी में इतनी किताबे थी कि वह तीन महीने तक चलती रही इसके बाद भी खिलजी का मन शान्त नहीं हुआ उसने नालंदा के हजारों धर्मिक लीडरों की भी हत्या करवा दी बाद में पुरे नालंदा को भी जलाने का आदेश दे दिया दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जहां पर आप मुझे परसनली मैसिज भी कर सकते हैं साथ ही साथ आप हमारी वेबसाइट misteriousnightsindia.blogspot.com पर विजिट भी कर सकते हैं आप अपने विचार हमें कॉमेंट्स के माध्यम से जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेर जरूर करें हम जल्द ही आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजासत दीजिए